गुड मॉर्निंग किड्स आज हम हिंदी का नया अक्षर करेंगे क्ष क्षत्रिय क्ष क्षत्रिय ओके इसमें पहले हमने स्टैंडिंग लाइन बनानी है, फिर हमने यहाँ से स्लांट बनाना है, ऊपर इस लाइन तक ओके और फिर इसे ऐसे टर्न करना है और ऐसे हमने कर्व बनाकर फिर नीचे से ऐसे फोल्ड कर देना ओके क्ष क्षत्रिय क्ष क्षत्रिय क्ष क्षत्रिय। आपने इसे ऐसे टर्न करना है और फिर इसे ऐसे नीचे इसके टेल बनानी है, ओके? क्ष क्षत्रिय। ओके? आपने इसे ऐसे प्रॉपर फॉर्मेशन में बनाना है।